अच्छी जिज्ञासा है आपकी। बहुत लोग यह जानना चाहते हैं कि क्यों शिव जी के ऊपर बेलपत्र ही चढ़ाया जाता है। shivalinga के ऊपर बेलपत्र चढ़ाने के पीछे क्या प्रावधान है, क्या विधान है, क्या तर्क है। तो इसके लिए पहले हमें यह जानना पड़ेगा कि बेलपत्र के क्या-क्या गुण हैं और वहाँ जो गुण हैं वो हमारे किस काम के हैं। तो अगर बेलपत्र का अध्ययन करेंगे, आयुर्वेदिक तरीके से जानेंगे तो देखेंगे कि बेलपत्र जो है चरपरा होता है, हल्का कसैला भी होता है, रुक्ष होता है, इससे रस नहीं निकलेगा और यह ग्राही होता है और इसमें कुछ गर्मी भी होती है। ये वात और कफ का नाशक है। तो इन गुणों के अलावा इसमें एक विलक्षण गुण भी होता है और वह गुण यह ऐसा है जो कि यहाँ ज़्यादा काम का है कि यह गर्म तो होता है, परंतु यह हमें बहुत ही संतुलित रूप से उत्तेजित करता है। यानी इसकी जो गर्मी है वो आउट ऑफ कंट्रोल नहीं होती है, बेतहाशा नहीं होती है, मस्तिष्क को असंतुलित नहीं करती है। तो इसकी जो गर्मी है वो संतुलित गर्मी होती है। इसलिए यह जो है हमारे बहुत काम की, कामोत्तेजक भी है यह, और काम को नियंत्रित करने में भी यह कारगर है। यानी यह बिना आपको नपुंसक बनाए हुए आपको आपकी कामनाओं पर आपको कमांड देती है, तो यह जो विलक्षण शक्ति है इसकी, यह बहुत काम की है और इसका यहाँ पर ज़्यादा उपयोग है। तो जो साधक है वह बिल्व पत्र चढ़ाता है ताकि उसमें नपुंसकता भी नहीं आए, पूरा पुंसत्व हो, पूरा वीर्यवान हो, वह ओजस्वी तेजस्वी हो, परंतु साथ ही वह नियंत्रित भी कर सके अपनी वासनाओं को, कामनाओं को। यह बिल्व पत्र जो है वो सफ़ेद मूसली की तरह नहीं है कि बहुत ज़्यादा उत्तेजित कर दे, नियंत्रण के बाहर चले जाएं आप। और सतावर की तरह या असगंध की तरह ऐसा नहीं है। इसकी एक विलक्षणता है कि यह नियंत्रित करने की शक्ति भी आपको प्रदान करेगी, या आपको दो प्रकार की शक्ति देगी। एक तो आपको काम केंद्र को शक्तिवान, ऊर्जावान बनाने की शक्ति, यानी उसको सक्रिय करेगी। दूसरा, आपको मस्तिष्क की शक्ति देगी कि आप, आपकी वह जो काम वासना है उसको आप संभाल सकें और उसका एक बेहतर उपयोग भी कर सकें आप, जैसा चाहे वैसा। तो इसलिए बिल्व पत्र का बहुत उपयोग होता है और इसको shivalinga पर चढ़ाया जाता है। shivalinga जो है वहाँ पर संभोग मुद्रा में है, संभोगावस्था में है, लिंग और योनि के साथ संयुक्त है। तो यहाँ पर, उम, इसको आध्यात्मिक अर्थ में समझना पड़ेगा। यहाँ जो लिंग है आध्यात्मिक अर्थ में वह चिन्ह है, लिंग का अर्थ चिन्ह होता है, और भौतिक अर्थ में वह संभोगावस्था में है। और वह जो चिन्ह है वह चिन्ह के रूप में जब प्रयुक्त होता है वो परमात्मा के अर्थ में प्रयुक्त होता है। परमात्मा संभोगरत है, किसके साथ? प्रकृति के साथ। योनि जो है वह प्रकृति है, तो प्रकृति के साथ संभोगरत है। चेतना जो है प्रकृति के साथ संभोगरत है, उसके साथ, उसके कारण ही जो है यहाँ घटनाएं घटित होती हैं। तो यह जो आध्यात्मिक विलक्षणता है, इसको प्रदान करने के लिए जो हमारे में शक्ति होनी चाहिए, तो वह शक्ति हमें होती है। तो वह विलक्षणता जो हमें प्रदान की जाती है इसके द्वारा, वह हमारे बहुत काम की होती है। और इस कारण से इसको साधक उपयोग करते हैं, shivalinga पर चढ़ाते हैं एक आदर्श स्थिति को प्राप्त करने के लिए। इसमें जो चढ़ाए जाते हैं वो अमूमन तीन पत्ते होते हैं एक साथ। तो ये जो तीन पत्ते होते हैं तो यह हमारे तीन अवस्थाओं को बतलाने के लिए होते हैं। तीन प्रकार के जो हमारे शूल हैं उसका निवारण के लिए होते हैं। तो एक शूल जो है वह हमारा है आधि भौतिक, एक है आधि दैविक और एक है आध्यात्मिक। तीन प्रकार के हमारे कष्ट होते हैं। तो आदि भौतिक जो कष्ट है तो उसमें तमाम तरह के रोग आ जाएँगे। तो रोगों के निवारण के लिए भी इसका प्रयोग किया जाता है और तमाम तरह की जो भौतिक घटनाएँ होती हैं, हमारे में आलस्य है, प्रमाद है, हमारे में अत्यधिक लालच है तो इन सबसे यह मुक्ति दिलाएगी। हमारे में अहंकार, क्रोध, इन सब की जो भावनाएँ हैं, उनसे मुक्ति दिलाती है। और साथ में हमें ओजस्वी तेजस्वी भी बनाए रखती है। और फिर यह जो दूसरी स्थिति है आधिदैविक की, जिसमें कि हमें ऊर्जा स्रोतों तक ये लिवा जाती है। तो हमारी चेतना जब ऊर्जा स्रोतों तक जाती है तो वहाँ और खुल करके ऊर्जा आती है और उसके हम विज्ञान को समझते हैं, उसके डायनेमिक्स को समझते हैं। तो यह भी बहुत बड़ा कारण होता है। और तीसरा तो आध्यात्मिक कारण है, हम कैसे अपनी यात्रा आत्मा और परमात्मा तक कर सकें। तो ये साधक की ये तीनों तरह की जो कामनाएँ होती हैं तो इसकी वहाँ पर पूर्ति करने के लिए ही इसको अर्पित किया जाता है कि इस समग्र अस्तित्व से हम यह प्रार्थना करते हैं कि यह शक्ति हमें प्रदान की जाए, ऐसी शक्ति हमारे में जागृत हो, हमारा मन मस्तिष्क इस तरह से चल पड़े कि हमें यह चीज़ उपलब्ध हो जाए। और उसमें जो डंठल है, जो इन तीनों को जोड़ा हुआ है, इन तीनों पत्तों को जोड़ा हुआ है, वह परमात्मा है, जो कि का एक पूरा प्रतिबिंब के रूप में है और प्रतीक अर्थ में है। तो यह आध्यात्मिक द्योतक के रूप में भी है और इसका इस तरह से आध्यात्मिक अर्थ में प्रयुक्त भी होता है। इसकी जो इसका जो स्पंदन है, वह इस तरह का है कि इसको रखने मात्र से, इसको खाने मात्र से, इसके पास रहने मात्र से ही जो है हमारे में इस तरह के भाव संचारित होने लगते हैं। त्याग की भावना सहज रूप से संचारित होती है। ये बलवर्धक और वीरवर्धक होता है। तो इसलिए बिल्लव का बहुत उपयोग है कि हमें इसके पास जाने से शक्ति और उस शक्ति पर नियंत्रण, ये दोनों ही चीज़ें जो कि विलक्षण है, ये प्राप्त होती हैं। तो यही यहाँ पर संदेश है। इसी कारण जो है यह शिव जी के ऊपर चढ़ाया जाता है, shivalinga पर अर्पित किया जाता है बिल्व पत्र को। धन्यवाद। ओम हरि।